पीएम ओली के इस बयान पे कि भगवान राम नेपाली हैं और Ayodhya नेपाल में है, उस पर मुझे गुस्सा नहीं है। बहुत लोगों को है, मुझे नहीं है। उल्टा मेरे पास एक सजेशन है, शायद उनको पसंद आ जाए, तो इस वीडियो में बने रहिएगा। ये वीडियो स्पेसिफिकली नेपालियों के लिए, स्पेसिफिकली। और अगर कोशिश करिएगा कि आपका कोई नेपाली दोस्त, कोई नेपाली या ऐसा सोर्स जो नेपाल में वीडियो जा सके, तो बिल्कुल फैलाइएगा। मैं उनका सजेशन, उनका इस वीडियो पर रिव्यू कमेंट में जानना चाहता हूँ। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पीएम ओली का कहना है, नेपाल के प्रधानमंत्री का कहना है कि Ayodhya नेपाल में है, इंडिया में नहीं। भगवान राम नेपाली हैं, इंडियन नहीं। मैं उनको और स्पेसिफिकली पूरी की पूरी वीडियो मैं चाहता हूँ नेपाल में शेयर हो, नेपाली देखें और नेपाली ही, स्पेसिफिकली नेपाली ही कमेंट में बताएं अपने पॉइंट ऑफ व्यू। मैं उनको करेक्ट करना चाहता हूँ, मैं उनको हर हंड्रेड परसेंट गलत साबित नहीं करना चाहता। और मैं चाहता हूँ जो उनके समर्थक हैं या फिर जो भी अपने प्रधानमंत्री, नेपाल के प्रधानमंत्री से जितना भी वाकिफ़ रखते हैं कि गलत बोला सही बोला, जो भी उनके थॉट प्रोसेस है, मुझे कमेंट बताएं आपकी क्या थिंकिंग है उनके बयान पे और वैसे भी इस मुद्दे पे। क्योंकि इंडिया में जब से सुना गया है तो बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा क्रोध में हैं और क्रोध से भी कोई फ़ायदा है नहीं, वो टेक्निकलिटीज़ थोड़ा सा गलत समझ गए। उनका ये कहना था कि नेपाली हैं, उन्होंने नेपाल को आज के परिवेश में देखा। आप नेपाल को तब के परिवेश में देखिए जब एक akhand bharat का वो एक हिस्सा था, हर तरफ के राजाओं की तरह वहाँ भी एक राजा राज करते थे, कोई पर्टिकुलर बाउंड्री नहीं होती थी, राजा का राज्य कहीं भी फैल सकता था और एक वो एक देश की तरह नहीं माना जाता था, वो एक राज्य था और सारे राज्यों को मिला के एक राष्ट्र बनता था। तो उसी तरीके से नेपाल भी एक हिस्सा था हमारा, ही एक इंडिविजुअल, एक सेपरेट कंट्री नहीं थी। तो देखा जाए तो भगवान राम यूपी, बिहार, नेपाल, बंगाल हर जगह के हैं, लेकिन आज के उन्होंने परिवेश में कह दिया क्योंकि एक सेपरेट बॉर्डर डिसाइड हो चुका है, एक अलग एंटिटी बन चुकी है, वो एक अलग देश बन चुका है, एक अलग आइडेंटिटी है, तो उनको लगता है कि हमेशा से हमारे ही थे। अब उन्होंने क्या सोच के किस थॉट प्रोसेस से ये बताया, ये तो वही जानता और कोई नहीं जानता जब तक उनका अगला बयान नहीं आ जाता इसके क्लैरिफिकेशन में। अब या तो वहाँ भी वो एक अलग पॉलिटिक्स खेलना चाहते हैं कि हम वोट बैंक वाली पॉलिटिक्स खेल लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं और जो माहौल चल रहा है उससे डाइवर्ट कर लेते हैं। जो चाइना के साथ मिलकर ब्लंडर किया उन्होंने, जो वहाँ का एक गांव चाइना ने हथिया लिया है, अब वहाँ के सिटीजन चाइनीज़ हैं, और उसी तरीके से इंडिया से लड़ाई करके जो ब्लंडर किया, तमाम ऐसी चीज़ें जो की हैं उन्होंने, उससे ध्यान हटाना भी चाहते थे। अब मेरा जो सुझाव है, मैं चाहता हूँ आप उनसे भी शेयर करिएगा, उन तक पहुंचाइएगा। और nepali जो देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ ये स्पेसिफिकली नेपाल के लिए, अगर जो nepali देख रहे हैं, जो मेरी भाषा आराम से समझ जा रहे हैं, क्योंकि भैया राम तो वहीं के हैं ना, और Ayodhya भी वहीं है, यानी Ayodhya की एक भाषा थी, अवधी भाषा थी, तो उस भाषा में आप समझ जाइए। तो मेरा सजेशन ये है कि नेपाल की एक बाउंड्री को कंट्री की बाउंड्री ना मान के एक स्टेट की बाउंड्री बना देते हैं। जैसे यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये सब है, उस तरीके से नेपाल नाम nepali रख देते हैं, लेकिन वो एक स्टेट रह जाए, एक कंट्री ना रह जाए। वहाँ भी एक सीएम का रूल हो, एक पीएम ना हो वहाँ पे, चलेगा ना, क्योंकि कल्चर तो सबका सेम ही है। और आप प्रोटेक्टरेट स्टेट हैं, कभी भी आप किसी मुसीबत में होंगे तो india ही फौज भेजेगा। हम दोनों के बीच बॉर्डर डिस्प्यूट आज चल रहे हैं, लेकिन ना पासपोर्ट की ज़रूरत है किसी को, ना वीज़ा की। क्या ज़रूरत है एक बाउंड्री क्रिएट करने की? राम सबके हैं, राम के लिए आप अपनी बाउंड्री हटा दीजिए और बाहें खोल दीजिए, और india और आप में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। तो मेरा एक हम्बल सजेशन है आपको, पीएम ओली को, कि आप एक बिल लाइए, बाउंड्री डिस्प्यूट को ख़त्म करिए, india के पीएम से बात करिए, जो भी डीलिंग्स होती हैं, जो भी एग्रीमेंट्स होते हैं, जिस तरीके से, जिस इंटरनेशनल ट्रीटी से, जिस तरीके से आप मिला सकें खुद को तो मिला लीजिए, बात ही ख़त्म। भगवान को लेके क्या लड़ाई है? खैर, सजेशन अच्छा लगा हो तो नेपाल की जनता मुझे बताए कमेंट में, और उसका क्या सोचना है, उसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है पीएम ओली के इस बयान पे, और पीएम ओली की पार्टी का कोई देख ले, पीएम ओली तक कोई पहुंचा दे, तो मैं भी उनका कमेंट जानना चाहूँगा। और इस सजेशन को, जो कि मैं ही नहीं बहुत लोग दे रहे हैं, तो उस सजेशन पे उनका क्या रिप्लाई है, उनका क्या थॉट प्रोसेस है, वो क्या सोचते हैं कि अब राम उनके हैं तो राम की धरती से वो अलग कैसे रह सकते हैं भाई। और आपको जान के हैरानी तो होगी कि अगर आप कभी रामायण पढ़ेंगे, मैं भगवान राम के भाई लक्ष्मण के शहर से बात कर रहा हूँ, आप पता लगा लीजिए रामायण में कि उनके भाई लक्ष्मण का शहर कौन सा था और आज उसका क्या नाम है। तो कमेंट करके बताओ कि मैं किस शहर की बात कर रहा हूँ और उसका आज का नया नाम क्या है। अपने आप पता चल जाएगा कि Ayodhya कहाँ है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।